अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा और आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. आज हम लोग सेकेंड ईयर Physics के चैप्टर नंबर 11 का एक टॉपिक कवर कर रहे हैं और बेसिकली ये जो टॉपिक है वो जो हमारा एक टॉपिक था linear and linear thermal expansion and volumetric thermal expansion, जो कि बेसिकली थर्मल एक्सपेंशन का टॉपिक था, उसकी एप्लीकेशन हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। और जैसा कि आपने पढ़ा ही होगा थंबनेल के अंदर, हमारा टॉपिक है मेन bi metallic strip. और जब हम लोग bi metallic strip को स्टडी कर लेंगे तो वो bi metallic strip दो जगह पर इस्तेमाल होती है, एक bi metallic thermostat में और एक इस्तेमाल होती है bi metallic thermometer में। तो उसकी वर्किंग को भी स्टडी करेंगे, यानी कि जब ये लेक्चर मुकम्मल होगा इंशाल्लाह आपको ये तीनों टॉपिक समझ में आ जाएंगे। सबसे पहले bi metallic strip को समझते हैं। What is bi metallic strip? अब देखो ये जो वर्ड आ रहा है बाय, तो आप समझ जाइए बाय का मतलब होता है टू और मेटेलिक मतलब मेटल से निकला है। ये एक ऐसी स्ट्रिप है जो कि दो मेटल से मिलकर बनाई जाती है, पतली है, एक स्ट्रिप है जिसे दो मेटल से बनाया जाता है, consist of two different metals having different coefficients of thermal expansion. जो दोनों मटेरियल्स हैं, जाहिर सी बात है जो दोनों मेटल्स हैं वो डिफरेंट सब्सटेंसेस हैं, और अगर वो डिफरेंट सब्सटेंसेस हैं तो उनके कोफिशिएंट जो होते हैं थर्मल एक्सपेंशन के वो डिफरेंट होते हैं। अब ज़रा याद दिलाएं कि आ, सबसे पहली बात, थर्मल एक्सपेंशन का मतलब किसी बॉडी को हम Heat दें और वो एक्सपेंड हो जाए, उसका साइज बढ़ जाए, इसे थर्मल एक्सपेंशन कहा जाता है। इसी की टाइप ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस की थी लीनियर थर्मल एक्सपेंशन। वैसे अगर डिटेल में ये बातें नहीं पता ना आपको, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वो लेक्चर जाके देखो जो लीनियर थर्मल एक्सपेंशन का है, वॉल्यूमेट्रिक थर्मल एक्सपेंशन का है, ताकि मुकम्मल बात समझ में आ सके। और अगर आइडिया है तो थोड़ा सा यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं। अच्छा जी, तो एक्सपेंशन कितना होता है लेंथ के अंदर, उसको लीनियर थर्मल एक्सपेंशन कहा जाता है। और उसके लिए हम एक फॉर्मूला फाइंड करते हैं कोफिशिएंट थर्मल एक्सपेंशन का, जिसको हम अल्फा से शो करते हैं, and that is change in length per unit actual length और पर डिग्री चेंज इन टेम्परेचर। ये फॉर्मूला इस्तेमाल किया जाता है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन के लिए। देखिए कुछ सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं कि उन्हें आप Heat दो तो वो uh, बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हो जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें आप Heat दें वो कम एक्सपेंड होंगे। तो कौन सा मेटल बहुत ज़्यादा एक्सपेंड होगा, कौन सा मेटल बहुत कम एक्सपेंड होगा, it depends on the coefficient of thermal expansion, यानी कि लीनियर थर्मल एक्सपेंशन। अगर अल्फा की वैल्यू कम है, it means कि उसमें जो एक्सपेंशन आएगा वो भी कम आएगा। अगर अल्फा की वैल्यू ज़्यादा है, it means वो Heat के लिए सेंसिटिव है और उसमें एक्सपेंशन भी ज़्यादा प्रोड्यूस होगा। ठीक है भाई, तो अब आप समझ जाओ कि हमने एक स्ट्रिप बनाई है दो मेटल से मिलके, और उन दो मेटल्स की खास बात यह है कि जब उनको Heat दी जाएगी तो एक मेटल ज़्यादा फैलेगा और एक मेटल कम फैलेगा। ठीक है, ये हो गई पूरी की पूरी लॉजिक।
जैसे कि ये है, मिसाल के तौर पे एक हमने बना दिया ब्रास का और एक मटेरियल जो है वो कॉपर हो गया, आयरन हो गया, कोई सा भी हो सकता है, पर दो डिफरेंट मेटल्स होने चाहिए, उनको हमने आपस में जोड़ के एक स्ट्रिप टाइप बना दिया है। दिस इज अ स्ट्रिप जिसमें हमने दो मेटल्स को आपस में कंबाइन किया हुआ है। बट क्या होगा अगर मैं इस bi metallic strip को Heat करूं? देखो जनरली अगर सिर्फ ब्रास की रॉड होती, मैं Heat करता तो ब्रास एक्सपेंड होता सीधा सीधा। अगर आयरन की रॉड होती प्योरली, मैं Heat देता तो आयरन एक्सपेंड होता। बट यहाँ पे तो मैंने दोनों को मिक्स कर दिया है, मैंने एक स्ट्रिप बना दी है जिसमें दोनों मटेरियल्स जो है वो मौजूद हैं। अब क्या होगा कि जब भी हम bi metallic strip को Heat देते हैं तो नतीजे में क्या होता है, अच्छा पहले बता भी दें थोड़ा डिटेल में कि स्टील और कॉपर की होती है जनरली, या स्टील और ब्रास हो सकता है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं। अब जैसा कि मैं आपको समझा रहा था कि क्योंकि उनके थर्मल एक्सपेंशन डिफरेंट होगी, कोई ज़्यादा एक्सपेंड करेगा कोई कम एक्सपेंड करेगा, यानी कि सबके जो रेट्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं एट द सेम टेम्परेचर। अगर फॉर एग्जांपल आयरन है, मैं उसे Heat दे रहा हूँ, मैं उसका टेम्परेचर चेंज कर रहा हूँ थर्टी डिग्री सेल्सियस, तो उसमें डिफरेंट इजाफा आएगा लंबाई में, ठीक है। और वही थर्टी डिग्री सेल्सियस का चेंज जब ब्रास के लिए होगा तो वो डिफरेंट लेंथ को बढ़ाएगा, सारी बात यह है। तो इस खसूसियत की वजह से जैसे ही हम टेम्परेचर को चेंज करेंगे तो जो मेटल स्ट्रिप होगी एक साइड पर वो ज्यादा एक्सपेंड होगी, दूसरी कम एक्सपेंड होगी, और नतीजे में ये रॉड सीधा सीधा नहीं फैलेंगे बल्कि यहाँ पे प्रोड्यूस होगी बेंडिंग। यही है सारा का सारा हमारा bi metallic strip का यूज कि bi metallic strip को जब Heat दी जाती है तो due to the difference in their coefficient of linear thermal expansion वो सीधा सीधा बढ़ने के बजाय बेंड हो जाती हैं, क्योंकि एक मेटल ज़्यादा फैल रहा है, एक मेटल कम फैल रहा है। तो नतीजे में ये देख लो, एक मेटल यहाँ पे ज़्यादा एक्सपेंड होता हुआ नजर आ रहा है, दूसरा जो है वो कम एक्सपेंड होता हुआ नजर आ रहा है। नतीजे में हम यहाँ पर बेंडिंग इफेक्ट देखेंगे कि ये जो रॉड है वो बेंड होगी, क्योंकि आप देखो ये ज़्यादा फैल रहा है ना, ये ज़्यादा फैलेगा, जाहिर सी बात है इसका वेट ज़्यादा हो गया, ये कम फैलेगा। नतीजे में पूरे के अंदर हम बेंडिंग इफेक्ट को देखते हैं इन bi metallic strip. और अगर bi metallic strip का एक पार्ट में फिक्स कर दूं तो नतीजे में कुछ इस किस्म की बेंडिंग नजर आएगी कि भाई ये वाला पॉइंट फिक्स हो गया तो ये तो हिल नहीं सकता, तो फिर आ, ये इस तरीके से बेंड हो जाएगा, ठीक है जी। तो bi metallic strip को जब भी Heat दी जाती है एक पार्ट को फिक्स करके तो आ, कुछ इसी किस्म का इफेक्ट देखने में आता है। बट इस bi metallic strip का यूज क्या है, कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी हमें समझना है। तो सबसे पहले इस bi metallic strip को हम इस्तेमाल कर सकते हैं इन bi metallic thermostat, ठीक है नहीं। थर्म Heat को कहते हैं, और स्टेट कहते हैं उसकी एक हालत को, बेसिकली स्टेट को। तो bi metallic thermostat, thermostat ही एक ऐसी डिवाइस है जो कि Heat को एक स्टेट पे रखने की, मेंटेन करने की, कंट्रोल करने की कोशिश करती है। Thermostat is a device which is used to maintain a desired temperature. जब हम चाहते हैं कि टेम्परेचर डिजायर्ड हो, मतलब मैं चाह रहा हूं कि कहीं का टेम्परेचर 27 रहे, 27 से ऊपर ना जाए या 27 से नीचे ना जाए, तो मैं इस्तेमाल करता हूं thermostat. फॉर एग्जाम्पल हम रेफ्रिजरेटर में टेम्परेचर को एडजस्ट कर देते हैं, फिर क्या होता है कि जैसी रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर उतना हो जाता है जितना कि हमने सेट किया हुआ है, तो वो जो रेफ्रिजरेटर है वो काम करना बंद कर देता है। यकीनन आप लोगों ने नोट किया होगा कि रेफ्रिजरेटर वर्किंग कर रहे होते हैं, फिर अचानक से खामोश हो जाते हैं, फिर काम करते हैं। वो है due to thermostat. Air conditioner में भी ऐसी होता है, इस्त्री में भी ऐसी होता है, आयरन में। आयरन में हमने एक Heat सेट कर दी कि भाई इतनी जो है वो Heat करेगी, इतनी ज़्यादा गर्म हो जाए, और जैसे ही इस्त्री उतनी गर्म हो जाती है सर्किट ब्रेक हो जाता है और नतीजे में हम देखते हैं कि इस्त्री काम करना बंद कर देती है। और सारी की सारी डिवाइसेज, माइक्रोवेव ओवन या नॉर्मल ओवन जो होता है, जहां पर हम चाहते हैं कि टेम्परेचर एक डिजायर्ड लेवल तक जाए, चाहे वो ऊपर की तरफ हो मतलब हॉट की तरफ हो, चाहे वो कोल्ड की तरफ हो, so we use bimetallic thermostat. तो वही मैंने नाम से बताया था ना, थर्म स्टेट, एक हालत रखनी है Heat की। तो bi metallic strip किस तरीके से काम करती है? एक्चुअली वो काम करती है एज इलेक्ट्रिक कॉन्टैक्ट ब्रेकर, यानी कि जो कॉन्टैक्ट है उसको ब्रेक करती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, फ्रिज एक खास हद तक कूल, कूल डाउन करेगा और उसके बाद सर्किट ब्रेक हो जाएगा, वो बंद हो जाएगा। इस्त्री में भी देखोगे ऐसे ही कि इस्त्री एक खास हद तक Heat करती है, फिर वो उसका सर्किट ऑफ हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, फिर वो काम नहीं करती। तो बेसिकली हम bi metallic strip को इस्तेमाल करते हैं as electric contact breaker electric heating circuits के अंदर। और ये जो सर्किट होता है, जैसे ही टेम्परेचर रीच हो जाता है, मैंने आपको बताया सर्किट ब्रेक हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे, फॉर एग्जाम्पल हमने एक bi metallic strip लगा दी thermostat में। ये जो येलो वाला पार्ट है ये ब्रास से बना हुआ है, ये एनवायर स्टील से बना हुआ है, और ये एक कॉन्टेक्ट है एस, ठीक है ना, ये फिक्स्ड कॉन्टेक्ट है, इलेक्ट्रिक कॉन्टेक्ट। और फिलहाल ये जो हमारा पी है ये हो गई ये वाली bi metallic strip. तो आप देख सकते हो फिलहाल bi metallic strip और ये जो हमारे पास एस वाला पॉइंट है, ठीक है ना, स्विच वो जहां पर है या करंट जहां से पास होगा, ये आपस में कांटेक्ट में है, करंट पास हो रहा होगा, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल ये इस्त्री का एक thermostat है, तो फिलहाल इस्त्री काम कर रही है, ठीक है, क्योंकि ये सर्किट आपको नजर आ रहा है कि कनेक्ट हुआ हुआ है। बट जैसे ही इस्त्री ज्यादा गर्म हो जाएगी, यानी कि इसको मैं ज्यादा Heat दे दूंगा, जो हम उसको ज्यादा Heat दे देंगे, तो अभी हमने डिस्कस किया कि Heat देने पे ये क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा। जब बेंड हो जाएगा तो सर्किट ब्रेक होगा, जो कि यहाँ पे मैं आपको पढ़ के ही बता देता हूँ कि due to the difference in coefficient of linear expansion, दो मेटल्स हैं तो bi metallic strip जो है वो बेंड हो जाएगी। बेंड होगी तो यहाँ से देखो ये जो bi metallic strip होती है जो कि कांटेक्ट में है एक स्क्रू के साथ एस, ये कोई भी स्क्रू फिक्स हुआ हुआ है, तो ये हॉट होता है, बेंड होता है डाउनवर्ड, ये जो स्ट्रिप होगी वो डाउनवर्ड बेंड हो जाएगी, तो जो कॉन्टैक्ट पी है वो ब्रेक हो जाएगा, यानी करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। तो मैं आपको इस तरीके की मिसाल दे रहा हूँ ना, जैसे ही टेम्परेचर पहुंचा तो ये कॉन्टैक्ट ब्रेक हो जाएगा। माइक्रोवेव ओवन के अंदर होता है, जैसे ही टेम्परेचर रीच हो जाता है ये बेंड हो जाती है और कॉन्टैक्ट ब्रेक हो जाता है इस तरीके से। ठीक है, देखो पहले ये पोजीशन थी, करंट पास हो रहा था, अब क्योंकि हीट मिलने पर ये बेंड होगी तो कॉन्टैक्ट ब्रेक हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कॉन्टैक्ट ब्रेक हो गया, करंट पास होना बंद हो जाएगा, यानी कि इस्त्री हमारी फिलहाल बंद हो जाएगी और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कूल डाउन होने लगेगी। और जैसे ही इस्त्री कूल डाउन होने लगेगी तो यकीनन ये जो बेंडिंग आई थी ये दोबारा से स्ट्रिप्स कॉन्टैक्ट होंगी और जो कॉन्टैक्ट है पी का और एस का वो रिस्टोर हो जाएगा, बहाल हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ठीक है जी, पहले क्या हो रहा था, पहले हमने देखा जब गर्म हो रहे थे तो कॉन्टैक्ट ब्रेक हो गया था, फिर ये कॉन्टैक्ट बन गया, यानी कि इस्त्री दोबारा ऑन हो जाएगी, आप देखोगे उसकी लाइट ऑन हो जाती है। तो सिर्फ ये अवन, इस्त्री वगैरह ये आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे रेफ्रिजरेटर्स में, एयर कंडीशन में, जहां पर हम चाहते हैं कि एक खास टेम्परेचर मेंटेन रहे। इसी सर्किट को थोड़ा सा उल्टा कर दो कि कूल डाउन होने पर टच हो जाए, मतलब यही अगर मैं इधर लगा दूं, ठीक है, ये ये वाला जो है वो इधर लगा दिया जाए, एस वाला जो पार्ट है ये अगर हम इस तरफ कुछ लगा दें, एस कोई स्क्रू इधर लगा दें, तो क्या हो कि भाई जैसे ही हीटअप हो जाए वैसे ही कॉन्टेक्ट में आ जाए और अदरवाइज ब्रेक हो जाए, तो वो जो है एयर कंडीशन या फ्रिज का काम होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि फ्रिज तब तक चलता है जब तक गर्मी रहती है। जैसे ही टेम्परेचर थोड़ा ठंडा हो जाता है तो ये रॉड जो है वो सीधी हो जाएगी, स्ट्रिप जो है वो सीधी हो जाएगी, कॉन्टैक्ट ब्रेक हो जाएगा, फ्रिज या एयर कंडीशन ऑफ हो जाएगा। ओके जी, सो इस तरीके से एक bi metallic strip जो है वो इस्तेमाल होती है इन bi metallic thermostat. और दूसरी एप्लीकेशन bi metallic thermometer की है कि bi metallic thermometer, thermometer आपको पता है टेम्परेचर को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, but bimetallic is a different thermometer, kind of a different thermometer. एक bi metallic thermometer जो है वो टेम्परेचर मेजरमेंट डिवाइस है, वो तो हमें पता ही है, बट वो क्या करता है, it converts the media's temperature, जो टेम्परेचर होता है जिस जगह का मेजर करना है, into mechanical displacement using a bimetallic strip. जो फॉर एग्जांपल क्लिनिकल thermometer होता है उसके अंदर आप देखते हैं कि लिक्विड को डिस्प्लेस कराया जाता है, तो लिक्विड जिस हाइट तक जाता है हम नाप लेते हैं। यहाँ पर बाकायदा एक स्केल होता है, एक नीडल होती है और उसकी रोटेशन से जो है वो हम टेम्परेचर को मेजर करते हैं, समथिंग लाइक this. यहाँ पर जो bi metallic strip होती है वो यहाँ पे स्पाइरल की फॉर्म में है, हमने उसके साथ एक नीडल को जोड़ दिया और एक जो है वो यहाँ पर स्केल आपको नजर आ रहा है क्लियर, यानी कि जहां पर जा रही होगी वो शो करेगा कि फिलहाल जो है वो कितना, फॉर एग्जांपल फाइव सिक्स सेवन, फिलहाल सेवन डिग्री सेल्सियस आपको नजर आ रहा है और ये आगे भी चला जाएगा ड्यू टू हीटिंग। और याद रखो ये जो स्पाइरल है ना, ये है bi metallic strip, heat देने पर इसने बेंड ही होना है।
तो एज द टेम्परेचर राइजेज जो दो मेटल स्ट्रिप्स हैं वो एक्सपेंड होती हैं डिफरेंटली और ये क्रिएट करता है बेंडिंग इफेक्ट। ये ऑलरेडी आप जानते हो, लिखवा में इस वजह मतलब ये अलग से दिखा रहा हूँ लिखा हुआ कि आप नोट्स बनाओ और इसी तरीके से याद करो। The strip coils in such a way that the metal with the higher thermal coefficient form the outer side of the arc, जो वो ज़्यादा फैलता है, जाहिर सी बात है, जिसका कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन ज़्यादा होता है। तो इस किस्म का कुछ मामला होता है। देखो फिलहाल आपको नजर आ रहा है इधर, ये स्पाइरल की फॉर्म में है, यहाँ पर इस तरीके से स्प्रिंग की फॉर्म में है बायोमेटेलिक स्ट्रिप, और दोनों दो मटेरियल से बनी होगी, जाहिर सी बात है बायोमेटेलिक स्ट्रिप, जिसको हमने फर्दर कनेक्ट किया हुआ है यहाँ पे एक पॉइंटर से जो कि नीडल है, और यहाँ पर जो है वो स्केल नजर आ रहा होगा। पिछले वाले में थोड़ी सी डिफरेंट फिगर मैंने आपको दिखाई थी कुछ इस किस्म की, लेकिन अभी तो मैं ज़्यादा उसको इन डेप्थ बता रहा हूँ कि वो इस तरीके से काम कर रहा होगा। अब हमने क्या करा, अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम इसको Heat दें तो आप देखोगे नतीजे में कि ये जो स्ट्रिप है ये थोड़ी सी बेंड होगी, बेंड होगी तो यहाँ पर एक्सपेंशन नज़र आएगी, थोड़ा सा फैलाव नज़र आएगा। जब फैलाव नज़र आएगा तो नतीजे में ये जो पॉइंटर है वो इस तरफ घूम जाएगा, ठीक है ना, बेंडिंग फॉर्म हो गई। और अगर पहले अगर इधर शो कर रहा था, देखो पहले इधर शो कर रहा था, तो अभी ये इस टेम्परेचर को शो करने लगा ड्यू टू एक्सपेंशन या due to bending in this strip, ठीक है जी। और अगर इस तस्वीर के जरिए आप समझ सकते हो तो वो भी समझ जाओ कि जब ये एक्सपेंड होगी तो इस तरीके से ये जो निडल है ये घूमते घूमते इधर कहीं पर आ जाएगी, तो नतीजे में हम जो है वो टेम्परेचर को मेजर कर पाएंगे, ठीक है जी। तो इस तरीके से ये काम करेगा। और फिर जैसे ही टेम्परेचर कम होगा तो आपको पता है कि ये एक्चुअल पोजीशन पे इसने वापस आना ही है, ठीक है जी, क्योंकि हमने इसको जोड़ा होता है एक स्प्रिंग के ज़रिए, तो वो स्प्रिंग इसको वापस ले आता है और एक्चुअल नज़र आता है जो कि होता है इसका टेम्परेचर पहले ही, कुछ इस तरीके का, ठीक है ना। तो जैसे हम इस्तेमाल करते हैं लिक्विड या अल्कोहल वाले थर्मामीटर्स में लिक्विड्स को, यहाँ पे बायोमेटेलिक स्ट्रिप को इस्तेमाल किया जाता है इन टू मेजर टेम्परेचर, ठीक है जी। So that's it for this lecture. I hope आपको समझ में आ गया होगा बायोमेटेलिक स्ट्रिप और उसको किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन की तैयारी हो जाएगी इंशाल्लाह अगर आप इस टॉपिक को करोगे। कुछ कंफ्यूजन है तो बिल्कुल मुझसे पूछना, I will reply. That's all for today. अल्लाह हाफिज़।